हिंदु दर्म में बोला जाता है कि अपने जो अपने से बड़े हैं और यह उनकी टीम ने पता होगा कि बड़ों के पैड चुना इंडिया में अच्छा माना जाता है उन्होंने चुए वह कोई गलत नहीं है एक वहां जी सेविन की समिट थी वहां पी जो बाइडन ने बोला कि मुझे आप क्यों आटोग्राफ चाहिए आप इस तरीके से लेता है कि वहां से आतंक आता है और वहां से नफ्राइब तो इन जनरल पाप्लिक में कोई बहुत अच्छा परसेप्शन नहीं पाकिसान के लिए अब यह जो पिछले तस साल से एक परसेप्शन और बनाएं क और पाकिस्तान की पाकिस्तान का आज नाम लिया कहां जाता है पूरे इंटर्नाशनल फोरुम पर वहीं लिया जाता है जहां इंडिया के कंटेक्ष में बात हो रहे हैं और वाइस पाकेस्तान इंडिपेंडेंटली नाम नहीं लिए जाए चाइना ने बुला कि काश्मीर डिस्पूट्ड टेरेटरी है हम उसमें नहीं जाएंगे इंडिया त्वास 125 करोड रुपए का ट्रेड है यह 125 करोड डॉनर का हमारे ऑगर से ट्रेड से चैइना की में पैड़िय गजा रहा है इस वह सबसे पहले करता ओं इंडिया को इंडिया के प्राइम मिस्टर और इंडिया के लोगों को जिस तरीके से इस तर्म दुनिया में पुरा एक नाम होता जा रहा है इंडिया का पॉआ के प्राइमिस्टर ने जिस तरीके से इंडियन प्राइमिस्टर को बिलकुल उनके पॉँच हुए और वैलकम किया जो के बहुत बड़ी बात है और ये इंडिया के प्रा आज नियुक्त होग है और इसने अज नियुक्त है पूड़ा अंडर डिवलप करें अ कुछ इन ओफ नहीं है जहां पर चाइना भी बहुत इंडिया का प्राइम मेस्टर तो वहां जाना एक इतिफाक नहीं था पहले से हम लोग काफी टाइब से हमारी मिटीस्ट फॉलिसी थी लुप फॉलिसी पना दिया था हम लोग उस रिजिए में पहले दिमाग लगा रहे थे वोर्म इंडिया पैसीट इसकी दो मीटिंग्स पंदरा में उसके बाद से मीटिंग नहीं हो पाई थी यह मीटिंग के लिए जो पाइटन को भी आना था जो पाइटन आ नहीं पाई अच्छा माना जाता है कि अपने जो अपने से बड़े हैं वह उनके पैड चुए जाते हैं और यह उनको उनकी टीम ने बता होगा के अगर आप देखें तो हम लोग भी हमारे आसपास जितने लोग रहते हैं इंडिया में जेनली मुस्लिम्स हैं हम से सीनियर हैं उनकी पैट शुटें और मुसलिम्स भी कुछ-कुछ मुसलिम्स तो मना करते थें कि नहीं आप तो अल्ला के पैट शुओ और मेरे ना चुओ ल जाते हैं उनके घंदिया की मात्रों शुओ लेकिन पिलिख भी आप जाते हैं यृझी कहन के कि रहते हैं तो अच्छी बात है लेकिन जिस तरीके से प्भी आफ जाते हैं जापान में वहाँ पर red corporate welcome किया जाता है कभी आप जाते हैं पपोओा में वहाँ पे आपको जूंसा है पहुंच हुए जाते हैं इंडिया वाले क्या feel करते हैं डेफिनेटली देखें किसी prime minister किसी भी country के prime minister को इतनी respect मिलना इसका मतलब है उस country को respect दी जा रही है तो क्या कहना चाहेंगे, इंडिया वाले क्या फिल करते हैं? दिखा है, मतलब शायद मैं और आप भी इस चीज़ को डिसकर्स नहीं कर रहे होते हैं, अगर यह नहीं हुआ होता है, यह जो था, यह जो उन्होंने पैट्च हुए, इससे पहले वहाँ पे गए जपान में, वहाँ जी सेविन की समिट थी, वहाँ पी जो बाइडन ने बोला के मोदी जी मुझे आपके आपके आटोग्राफ चाहिए, आप इत्ते वड़े सेलिप्रेटी हो, तो यह नहीं, वह आए, गले मेरे, और बहुत सारे, प्राइमनेस्टर मोदी के साथ बहुत सारी मीटिंग्स हुए, यह देखते हुए, कि इंडिया इस समय जी सेविन के जि सारे जी सेविन कांट्री यूक्रेन को सपोर्ट करते हैं, और तब भी इंडिया को बढ़ा अच्छा, वह इंडिया को बढ़ा अच्छा रेसेप्शन रहा और सबनें इंडिया को घूंदे खास्तों से जेलिंस्की, यूक्रेन के प्रेजडेंट वह वहां पे मोदू थे औ की, और मीटिंग में भी अच्छे बाची तो क्योंकि यूरॉप, अमेरिका, क्यानडा ये सब मिल के एक बात क्लारिफाइ कई बात कर चुके, कि अगर इस वह और कोई खतम कर सकता है, तो इस पर जेलिंस्की तो वहां पहुंचे ही थे, जेलिंस्की ने बात की है, और बात क क्या हुई है, पी डोटू, रोहित बाई, आज हम ये जो पहले नो डोट आप भी प्रोग्राम करते हैं, डेली बेस पे आप करते हैं, हम भी करते हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ, आज कुछ हट के बाते की जाएं, आज कुछ सीखा जाएं इंडिया वालों से, और कुछ बात पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर या पाकिस्तान का कोई भी मिनिस्टर, इंडिया की तरफ इस टाइम पे कोई पॉजिटिव गैस्टर देता है, तो क्या ये समझा जाएगा कि इस तरह मजबूरी है, तो मजबूरी में जो उनसा है, वो इंडिया वालों की तरफ हाथ किय जा रहे हैं या फिर उसे positive लिया जाएगा थोड़ा हट के question है लेकिं देखें इंडिया और पाकिस्तान की बात क्या है पाकिस्तान में इंडिया के बारे में लोग उतना नहीं जानते जितना इंडिया में पाकिस्तान के बारे में लोग जाते हैं उसके कुछ रीजन्स हैं इंडिया एक डिमॉक्रिसी है तो इस डिमॉक्रिसी में freedom of speech and expression है तो कोई भी आदमी कुछ भी बोलता है और कुछ भी बोलता है तो हमारे यहां जो टेक्स्ट बुक्स हैं जो किताबे हैं जो पढ़ाई गई ह उसमें हिस्ट्री हमें 5000 साल पहले से पढ़ाई जाने शुरू होती है हम 5000 साल पहले की शुरू करते हैं और आज तक पढ़ते हैं तो उसमें हमारा लाहुर एरिया वो पूरा कांदाहार एरिया अफगानिस्तान तक की history as the history of India पढ़ाई जाती हैं क्योंकि वह थाई अब जहा तो नहीं जाते हैं यह समझने वाली बात अब हम इंडिया में हम हम मुझे पता है इद क्या है मुझे पता है ऊपने मुसलिम भायों के घर जाते हैं वो हमारे गर दिवाली पर आते हैं फ्रिक्शन हैं no doubt है लेकि उस तरीके की नहीं है जिस तरीकी की प्रजेक्ट किजाती है ह है मुझे पता है पंजाब क्या है पाकिस्तानी साहिब मुझे पता है क्या है क्यों क्यों कि क्यों खानति वफार खांग्रेस के मैंबर थे और उन को लोग जानते हैं हमने हिस्ट्री में उनमें पढ़ा है मुझे कोई चीज नहीं नहीं समझ में आते हैं और यह हिस्ट्री हमें टेंथ तक और ट्वेंथ तक ही पढ़ा दी जाती है उसके बात ग्राइजुएशन में तो अलग चीज़ है अगर आज अभी यह स्टेट्मेंट आती है के हम हम चाहते हैं इंडिया इस मुश्किल वक्त में हमारी हल्प करें तो इंडिया की तरफ से क्या रिस्पांस होगा और पबलिक की तरफ कि इंडिया में जितनी अवेर्नेस है पाकिस्तान को लेगे उतनी अवेर्नेस पाकिस्तान को इंडिया को पाकिस्तान में नहीं है लोग नहीं जांगते हैं कि हमारे पास कितनी हैं हमारे पास क्या है ठीक है तो इसके अवेर्नेस कम होने की वज़े से पाकिस्तान में इतनी क्य पाकिस्तान को इस तरीके से लेते हैं कि एक अलग कंट्री है पहले हमारा ही था अब अलग कर ठीक है इंडिया इस तरीके से लेता है कि वहां से आता है और वहां से नफ्राइब अब यह जो परसेप्शन और बनाएं कि पैसा भी नहीं है पाकिस्तान के पास जब्लप्र हुआ हुआ करता था आज से 30 साल पहले हम से पहले यूज करने शुरूर किये थे एट-लें हाइवेस हमसे पहले थे लेकिन पाकिस्तान की परसेप्शन चेंज हुई क्योंकि पाकिस्तान की पाकिस्तान में अपने उपर दिमाग ने लगा अब इस समय पाकिस्तान कोई help मांगता है एंडिया से एक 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 opinion है इस opinion में मतलब एक split right through the middle public opinion की बात कर रहा हूं मैं politicians की बात नहीं कर रहा हूं एक split right through the middle है अब कुछ लोग यह बोलते हैं कि हम लोग पाकिस्तान को help कर सकते हैं क्योंकि आगर वो हमाई साथ दूसरा के हमारे जो seniors आये थे डेली में या दूसरे country के कौन सा कंट्री का कौन सा ऐसा शहर जहां पर refugees नहीं आये थे और उन्हों ने आके पाकिस्तान के बारे बहुत कुछ बताया है हमाई पस पंजाब युनिवर्सिटी रावियन अब तो ज्यादा तरह की लियात हो चुकी लेकिन और यहां पर बड़े बड़ी औहुदों पर वो लोग बैट यहां बात करें गोवर्मेंट कॉलिज युनिवस्टी की यहां पर हुआ करती थी और वो लोग अच्छी पॉजिशन पर यहां पर दिल्ली में जितने भी लोग रेफ्यूजी आये थे आज की डेट में ज्यादा तरके बाहर कारें खड़ी हैं अगर पाकस्तान मांगेगा तो इंडियन गॉर्मन्ट्स करेंगी क्यों हैं पाकिस्तान नाम नों पाकिस्तान का आग लिया नाम लिया है पूरे कंडिया बातों तोई ужँ पिकस्तां की तरफ से क्या कोई अचीव्मिंट देखा नहीं और वह ऑचीव्मेंट के पाकिस्तान और एक रहा पकटके直接 शॉपकर नियुकि इक रह परकेमिन अमेरिका के साथ मिल करके अफ़गानिस्तान भरा था पर पाकिस्तान अपनी मैंट पावर पे मदरसों पर पाकिस्तान में लेकिन उस तरफ एक तरफ एक तरफ मौन भी जो कि खिलाफ काम कर रहे थे एक तरफ पाकिस्तान इस्लामिसाइज हो रहा था और इंडिया ने कभी भी अपने उपर किसी रिलीजन को हावी नहीं दे इसलिए नाव कमीं तुट पॉइंट गॉर्मेंट ये चाहेगी कि हम पाकिस्तान के साथ बेटर रिलेशन्स रखें क्योंकि इंडिया का टागेट आप पाकिस् क्वपॉपॉफी में की पॉपॉबर्ट एक करोड़ से कम है दिल्ली कम पॉपॉपॉफॉफ शते हैं हम चलते हैं कि उस एरिया में हमारे हमारी दोस्तीह वहां पर मेरीन समत्र में मिनरॉंák में है चोते चोटे आइलेंज वनुआतू, किबराती, ऐसे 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 आइलेंस के पास भी मिंडूंज हैं, सुलमन आइलेंस, उसे चीज़, डेफिनेटली, जी, रोहिज भाई, जी, या, आप आइलेंस, बहुत इंपोर्टन्ट है, अगर चाइना से बहुत होती है, तो इन दाट इविंच्वालिटी, के इलावा, सौधिया ने इनकार किया, जी टॉंटी की मीटिंग में आने के लिए, कश्मीर में आने के लिए, जी टॉंटिंग के लिए, तो क्या कहना चाहेंगे, इंडिया को कोई फरक पड़ता है, नहीं पड़ता, देखिए, हाँ, ये बात, एक इमपोर्टन चीज़ आ नहीं था, पहले चीज़, दूसरी चीज़, और्गनाजेशन आफ इस्लामिक काउंसल के, दो मेंबर्स, नाइजीरिया और इंडोनीजिया, ये दोनों आ रहे हैं, तीसरी चीज़, सिंगपोर, यूएसे, यूके, ये जो जी टॉंटी के मेंबर्स हैं, इनके चार-चार- पांच-पांच पांच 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 आ रहे हैं, यून के भी आ रहे हैं, तो एक इसको, इसको, ये जो वर्किंग ग्रूप है, इसमें मीटिंग होगी, वर्किंग ग्रूप की, और इसके बाद गोवा में मिनिस्टर लेवल मीटिंग होगी, उसका एजेंड सब्सक्राइब और अच्छा चीज़ हम जितने भी डिखाएंगे उनको कश्मीर दिखाएंगे इसी के साथ कश्मीर इस समय स्पोटलाइट में पाकिस्तान जिसने इतना हंगावा मचा दिया कि कश्मीर का इतना हंगावा मचाया को बोला में पाकिस्तान इसके साथ यह पॉब्लिसिटी आई इंटरनाश्टल मीडिया वहां पहुंच गया है वो लोग कर रहे हैं और वो दिखा रहे हैं कि हमारी साइड ऑफ काश्मीर में क्या है यह खबर है परकॉलेट कर रहे हैं पाकिस्तानी साइड ऑफ काश्मीर तो वहां पर भी पता चल रहा है कि इंड फिञा का प्रोपोकेंट अदिया जो चाहता था कि दुनिया को पता चले कि हमारे साइड ऑफ कश्मीर में कित्ना डफलेप्लेप्लेट में उसको पाकिस्तान ने कि पब्लिसिटी दी पॉब्लेटी दी अगर इसे नहीं रोकता इवर इतने जैनलिस्त गोवा नहीं इंट्रनाशनल लाइंग लाइट में है आप ट्विक्टर भरा पड़ा है ट्रेंट से आप फोडोग्राप्स देखिए क्या डेवलप्मेंट है और क्या सड़के चब जमा रही है इस समय स्विनेगर कि मैं इंट्रनाशनल डेख रहा था यह के कश्मीर इंडियन साइड कितना बढ़िया कितना बढ़िया और यहां तक अब देखिए कि चाइना ने बोना कि कश्मीर डिस्प्यूटे लिए नहीं जाएंगे इंडिया की तरफ से शार्क रियक्षिन है कि जो कंट्री हमारे से चैना को पता है जो हमारे पास 125 करोन रुपय गाट्रेड है यह 25 करोन डॉलर का प्रेड हैं हमारे दोनों का अगर उस ट्रेड से बूत रिखिए चैना के फेवर में जा रहे है और चाइना को इस समय जड़ोत है जो प्रेड हम से आ रहा है क्योंकि चाइना को की एकॉनमी इस समय खत्रेने प्रॉब्लम में तो चाइना के लिए वो डॉलर बहुत ज़रूरी तो चाइना सॉफ्ट हो रहा है इंडिया के लिए सब्सक्राइब दूसरी चीज तरकी ने यह आप्या यह लोग एक्सराइज करते हैं एक्सराइज कर रहे हैं तरकी को कई वार विदा चुक्ए कि जादा करो गें तो हम भी साइफ्रस बोलेंगे याद रखना कर्दों के साथ उसके अपने कंट्री में हमें पता है हम उस इशू को भी उठा सकते हैं तो टर्की को भी समझ में आएगा जल्दी आजाएगा कि इंडिया क्या कर सकता है जितने भी डेलेगेट्स हैं अब अब ये दो चीज़े तो कुछ तीन चाट चीज़े मैं बताना चाह आते हैं देखें ये पाकिसानी पबली का क्वेस्टन और मेरे माइंड में भी आया है मैं चाहता तो अच्छे च्छे सवालाद पड़े मीठे मीठे सवालाद भी कर सकता हूं लेकिन मैं चाहता हूँ जो बात माइंड में आए वो मैं आपसे पूछूँ ऐसे ही मिसंडर्से किया आपकी हैल्प को तो फिर दूसरी साइड पे यही कंट्री जब नहीं आते किश्मीर में या फिर स्टेटमेंट देते हैं कि किश्मीर में जो हो रहा है इंडिया कर रहा है वो बेहतर नहीं कर रहा है क्या वज़ा है मतलब क्या वाकिए वहां पे कुछ हो रहा है एक तो झाल झाल